नमस्कार दोस्तों, मैं एनके आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आरपीएससी में ग्रेड फर्स्ट की vacancy आ रही हैं, बड़ी vacancy आ रही हैं। ये कहना मुश्किल है कि vacancy बहुत जल्द आ रही है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा समय लगेगा, कम से कम आठ नौ महीने लग जाएंगे। और जब इतना समय है तो अच्छे से तैयारी करने की हमें अभी से जो है वो मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि पिछले साल के आंकड़े देखेंगे तो बड़ा फेरबदल हुआ था। पहला जो पेपर था फ़र्स्ट पेपर का, उसमें पचहत्तर क्वेश्चन आते हैं और लोगों के चालीस प्रतिशत नहीं बने थे, तीस क्वेश्चन सही नहीं हुए थे। वजह यही थी कि पोर्शन को ईजी ले लिया और सोचा कि लास्ट टाइम कर लेंगे। और लास्ट टाइम आपको आपको भी पता है कि पहला जो पेपर है उसमें कितने सारे पोर्शन हैं, आराम से नहीं हल हो पाते। और आजकल के पेपर ऐसे आ रहे हैं, क्वेश्चन इतने स्टैंडर्ड के आ रहे हैं, कोई भी पोर्शन हो चाहे विज्ञान विषय की बात करोगे तो इजली से आप पांच क्वेश्चन को हल नहीं कर सकते। पिछले साल तो इस वाले पोर्शन से तीन ही क्वेश्चन आए थे। ऐसा भी नहीं है कि तीन क्वेश्चन आए तो इसको इग्नोर कर दिए, हो सकता है आगे आने वाले जो पेपर है उसमें पांच क्वेश्चन आए, और पांच क्वेश्चन अपने आप में एक इंपॉर्टेंस रखता है। वहाँ से जब तीन चार क्वेश्चन सही होते हैं तो अलग सा कॉन्फिडेंस आता है। एक बार मोटा मोटी सिलेबस देखें तो पहला जो पेपर होता है वो पचहत्तर क्वेश्चन आते हैं डेढ़ सौ नंबर के, जिसमें से आपको तीस तो मिनिमम ही करने होते हैं, तीस से कम रहते हैं तो आप वैसे ही बाहर हैं। लेकिन अपन को टारगेट लेने लेके चलना है पचास से पचपन क्वेश्चन का। पचास से पचपन क्वेश्चन अपन के सही होने ही चाहिए, क्योंकि इतना स्ट्रोंग आपका सेकंड पेपर होगा नहीं कि तीस पहले पेपर में है और सेकंड में आप एक सौ चालीस एक सौ पैंतीस कर दो। इतने इंटेलिजेंस मुझे नहीं लग रहा। कुछ होंगे एक दो परसेंट, उनकी हम चर्चा नहीं कर रहे। पिचहत्तर प्रश्नों का जो सिलेबस मोटा मोटी देखें तो सबसे इजी पोर्शन पड़ता है हिंदी के पांच क्वेश्चन, वो आप आराम से कर सकते हो। रीजनिंग के पांच क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो। इसके बाद तीसरा जो इजी पोर्शन आता है वो साइंस ही आता है, साइंस के पांच क्वेश्चन, और इसके बाद मैथ्स के पांच क्वेश्चन और इंग्लिश के पांच क्वेश्चन। ये टोटल आपके पच्चीस क्वेश्चन होते हैं। मैं यहाँ पे चर्चा करूँ कि किस पोर्शन को हमें बहुत आ, मतलब अच्छे लेवल से देखना है तो वो आपका विज्ञान विषय ही है, क्योंकि हिंदी हो जाएगी, रीजनिंग हो जाएगी, इसमें कहीं दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन मैथ्स आपसे होगी नहीं और आप दमखम लगाओगे तब भी ये मान के चलो कि पूरा श्योर नहीं कह सकते कि पाँच के पाँच क्वेश्चन आपके सही हो जाएं। ऐसा इंग्लिश का हाल है, क्योंकि इंग्लिश आपने पढ़ी नहीं है। लेकिन साइंस ने एक बार आपको अच्छे से पढ़ लिया एक बार अच्छे से नोट्स बन गए, एनसीईआरटी को पी लिया, घोट लिया तो आराम से पाँच में से ये मान के चलो कि चार तीन सही हो सकते हैं। अगर आपको मैथ बिल्कुल भी नहीं आती है तो काट दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। पैंसठ परसेंट तो अभी भी बच रहे हैं। पैंसठ में से आप टारगेट करो कि यार पचास पचपन तक का स्कोर हम अच्छे से कवर कर पाएँ। उसमें से किसी पोर्शन को अब हटाना नहीं है। ये आपका विज्ञान विषय का सिलेबस है और हिंदी में मैंने टाइप कर रखा है, जिसमें ये पोर्शन आपका केमिस्ट्री का है, ये आपका बायो का पोर्शन है और ये आपका फिजिक्स का पोर्शन है और ये तो आपकी सामाजिक अध्ययन है। जैव विकास, प्राकृतिक संसाधन, जैव विविधता रटने वाले बिंदु हैं। एक दो बार पढ़ लिया तो आराम से इनसे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। पिछले साल जैव विकास से एक रिले एक क्वेश्चन आया था, एक आपका रासायनिक अभिक्रिया से रिलेटेड था और एक प्रश्न आपका कार्य ऊर्जा वाले पॉइंट से प्रश्न आपका आया था, पर मैं पूछी थी उस पर आधारित वो सीधा अप्लाइड प्रश्न था। लेकिन आप देखिए अगर आर्ट्स वाले विद्यार्थी हैं तो सबसे पहले इस पोर्शन को तैयार कीजिए। ये आपकी एनसीईआरटी कक्षा नौ और दस से डिज़ाइन किया हुआ सिलेबस है और निश्चित तौर पे आज तक के क्वेश्चन भी वहीं से आए हैं, आगे आने वाले टाइम में भी यहीं से क्वेश्चन आएँगे। कक्षा नौ और दस की एनसीईआरटी आप अच्छे से मोस्टली तो देखें तो आप कक्षा दस की एनसीईआरटी है उसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसके अलावा कक्षा नौ में कुछ पॉइंट है वो आप पढ़े। तो ये पोर्शन आप बहुत अच्छे ढंग से करेंगे आराम से। इसके बाद देखिएगा ये जो बायो वाला पोर्शन है, क्योंकि इसमें कोई केमिकल वाली चीज़ें नहीं है, कोई सूत्र नहीं है इसमें, कोई आपसे सूत्र दे के कोई प्रश्न नहीं पूछेगा, है ना। इसमें सीधे आपके रटने वाली चीज़ें हैं, आराम से आपने थ्योरी को पढ़ा, समझा एक बार और आराम से आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। नियंत्रण और समन्वय उत्तक वाला पोर्शन इजी है, मैं कह रहा हूँ। ये करने के बाद आप इस पोर्शन को करें और उसके बाद देखिएगा ये फिजिक्स वाला जो पोर्शन है वो करिए, कार्य ऊर्जा बल और गति के नियम। उसमें सूत्र बेस हैं, सूत्र आपने रट लिए। कई बार क्या होता है कि इसमें से बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं, आपके सूत्र याद हैं, तीन चार सूत्र हैं वो याद हैं, तो सीधे मान रखने है, उत्तर निकालना है। बल का कई बार न्यूटन के अंदर, डाइन के अंदर ऐसे कन्वर्ट करके देता है, एक दो बार आप पढ़ेंगे आराम से हो जाएगा। ये जो पोर्शन है परमाणु अणु रासायनिक अभिक्रिया कार्बन और उसके यौगिक, कुछ पोर्शन इनका बहुत ईजी है, लेकिन कुछ पोर्शन जो है वो इनका बहुत हार्ड है। जैसे हार्ड इसलिए क्योंकि इसमें आपके सूत्र याद नहीं, इसलिए वो हार्ड है। जैसे आपका परमाणु और अणु में आपका मोल वाला जो कॉन्सेप्ट है, रासायनिक अभिक्रिया में आपका आपके जो समीकरण हैं उनको संतुलित करना है, समीकरण आपके, इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं इसके अंदर। अणु और परमाणु वाले में आपका जो सूत्र बनाना आता है इसमें, जैसे हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट का सूत्र क्या है, इस प्रकार के सूत्र आते हैं, तो उसमें आपको वो आवेश वाली चीज़ें वो सारी याद करनी पड़ेंगी, तब जाके वो प्रश्न सही होता है। आपको पता नहीं है एक से दस लेके, एक से दस तक आपकी जो आवर्त सारणी है उसके नंबर ही, उस, उनके प्रतीक हैं, वही याद नहीं है तो कैसे कर पाओगे। तो ये पोर्शन बहुत ईजी नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा और एक बार पढ़ लिया तो यहाँ से क्वेश्चन भी गलत नहीं होगा, ये भी है। कार्बन और उसके यौगिक हैं तो उसमें देखिए कार्बन के जो सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे कार्बन के अप्रूव अप्रूवों में से आ रहा है तो वो आप थ्योरी से कर सकते हो, लेकिन हाइड्रोकार्बन वाले पोर्शन से आ रहा है तो वो नहीं होगा। उसमें आपको एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, हाइड्रोजनीकरण किसके साथ क्रिया करके क्या बन रहा है, कोई समीकरण पूछ ले तब जाके आपकी दिक्कत आएगी। ऐसा ही रिएक्शन वाले पोर्शन में से कोई रिएक्शन देख के उसका पूछ ले कि आगे वाला आने वाला पार्ट कौन सा आएगा, कोई अभिक्रिया देके वो आपसे ये पूछ लेगा कि इस अभिक्रिया का कौन सा उत्पाद है, इसमें उत्प्रेरक क्या है। तो ये चीज़ें हैं। ये पोर्शन मैं कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, केमिस्ट्री वाला पोर्शन है। बाकी किसी में भी इतने पोर्शन, इतने दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी का पोर्शन ईजी है साइंस के अंदर। लेकिन मैं भी आपके लिए कोशिश करूँगा इस इस पोर्शन के जो शॉर्ट नोट्स हैं वो आपको अवेलेबल करा पाऊँ। इनकी जो कक्षा नौ और दस के अंदर मैंने छः से दस तक की जो एन सी है, नया एडिशन आया है, उस सभी की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम अपना जो ऐप है उसके अंदर डाल दी है। बहुत अच्छे ढंग से टॉपिक वाइज डाली है। आपको जैसे परमाणु और अणु का देखना है तो जैसे मान लीजिए तीसरा चैप्टर है तो तीसरे चैप्टर को आप खोलेंगे तो पूरा वो स्लाइड आ जाएगी, उसके आप नोट्स बना सकते हैं खुद से। दसवीं की किताबें, नौवीं की किताबें, आठवीं की किताबें सारी डाल दी हैं। ये नौवीं दसवीं पढ़ ली तो बहुत है। पिछले साल जो क्वेश्चन आया था केमिकल वाले पोर्शन में से, रासायनिक समीकरण में से, वो देखिए संतुलित करने पर ये जो समीकरण है उस समीकरण के गुणांक हमें बताने थे। अब ये पोर्शन नॉर्मल वाले विद्यार्थी से पूछोगे, आर्ट्स वाले विद्यार्थी से, वो तुक्का ही लगा के आएगा। लेकिन एक दो बार पढ़ लिया तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आपने रूल्स पढ़ लिए कि पहले किसको हल करते हैं, या कई बार इतना स्ट्रोंग हो जाता है, पाँच पाँच सात समीकरणों को हल कर लेते हैं तो वो अपने आप ही क्वेश्चन जो है वो बनने लगता है, कुछ ऑप्शन हिंट दे देता है। अब इसको मान लीजिए हल करना था तो देखिए नॉर्मल आप लगाएंगे कि एफ ए की यहाँ तीन है, यहाँ एफ ए का एक ही है तो यहाँ तीन लगा दो। इसके बाद देखिएगा यहाँ ऑक्सीजन की यहाँ चार है तो यहाँ आप चार लगाओगे तो ऑक्सीजन के चार हो गए, ये चार दूना आठ हो गया हाइड्रोजन, तो यहाँ पे चार लगाएंगे तो चार दूना आठ हो जाएगा। ये आपकी समीकरण होगी तीन चार एक चार, तीन चार एक चार, ऑप्शन दो हो जाएगा इसका सही उत्तर। लेकिन इतना आसान नहीं है ये चीज़ें, भले ही आपको अब आसान लग रही होंगी लेकिन इतनी आसान नहीं है आर्ट्स वाले विद्यार्थी के लिए, मेहनत करने की ज़रूरत है।
हज़ार किलोग्राम द्रव्यमान कि एक कार का वेग इतना है, इतने से इतना आपको करना है और उसमें आपको टाइम पूछा है। मैंने अभी आपको कहा था फिजिक्स वाला जो पोर्शन है वो आप आराम से कर पाएँगे। अब आपको सूत्र को पता है कि कार्य बराबर, कार्य ऊर्जा जो प्रमेय है उसमें डब्ल्यू बराबर डेल के होता है और डेल के को आप लिखेंगे तो एक बट्टा दो एम कॉमन लिखेंगे तो V square minus U square होता है। अब आपको मान ही रखना है, उत्तर निकालना है। मान एम का मान द्रव्यमान इतना तो आपको नॉलेज रखना पड़ेगा, क्योंकि एम है, एम का मतलब द्रव्यमान होता है, किलोग्राम में दे रखा है तो यही होगा, हज़ार लिख दो। अंतिम वेग कितना है, चौवन करना है, पाँच बट्टे अठारह करोगे तो चौवन का पाँच बट्टे अठारह से करोगे तो कितना आएगा, पंद्रह आएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस माइनस यू कितना है भाई, छत्तीस है, और पाँच बट्टे अठारह करोगे, अठारह दूनी छत्तीस, दस हो जाएगा, दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा। इसको आप हल करोगे आपका उत्तर बन जाएगा। शॉर्टकट आप देखोगे 225 में से सौ गए तो 125 और मल्टीप्लाई आपका हज़ार का आधा पाँच सौ हो जाएगा, निचले दो गोल कर देंगे तो काट देंगे तो, और इनको आप गुणा करोगे तो बारह पंजो साठ होते हैं, तो साठ के लगभग ऑप्शन कितना है ये है। सोचने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर अप्लाइड चीज़ें आप हल कर पाते हैं, सूत्र देखिए कार्य ऊर्जा वाला और बल वाला जो टॉपिक है वो बहुत आसान टॉपिक है। एक दो बार आपने थ्योरी को पढ़ लिया, सूत्र याद रख लिया, क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बहुत कम है। और ये जैव विकास वाला था, मैंने कहा थ्योरी पढ़ लो, रट लो चीज़ों को और हो जाएगा। जैव विकास के दृष्टिकोण में छिपकली, पक्षी, मनुष्य के अग्रपाद की अस्थियों की व्यवस्था में समानता का उदाहरण है, ये समजातता का है, सीधा आपका किताब का क्वेश्चन है। तो ये आपका मोटा मोटी सिलेबस था विज्ञान विषय का। मैं फिर से कह रहा हूँ, हर पोर्शन इंपॉर्टेंट है, हर पोर्शन का सिलेबस आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए, ऐसा नहीं कि इस पोर्शन में से आप किसी को इग्नोर कर दें। हाँ, बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहा है कि यार ये केमिकल रिएक्शन वाला अपन से होगा ही नहीं, छोड़ दो इसको एक, बाकी के तो बच रहे हैं ना। पाँच में से तीन क्वेश्चन भी सही होते हैं तो वो बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात होती है। मैं पूरी कोशिश करूँगा इस सिलेबस के ऊपर काम करने की, आपको शॉर्ट नोट्स भी अवेलेबल करा पाऊँ और कुछ चीज़ें यूट्यूब पे फ्री आपको समझा पाऊँ कि जहाँ से क्वेश्चन बहुत जैसे आपका ये कार्बन वाला टॉपिक है तो कार्बन के चार बड़े महत्वपूर्ण यौगिक हैं जिनके वो आरोही अवरोही क्रम में गलनांक क्वथनांक का क्वेश्चन पूछता है, तो वो मैं सूत्र याद कराने की कोशिश करूँगा, उनके किस तरह से याद करने हैं, वो कुछ चीज़ें जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। जैसे ये रासायनिक अभिक्रिया वाला फोर्स है, उसमें समीकरणें बनाना है, समीकरणों को किस प्रकार से अरेंज करना है, संतुलित करना है, वो चीज़ें। अणु वाले फोर्सन में से परमाणु अणु वाला जो फोर्सन है उसमें से ए, कुछ प्रतीक मैं आपको याद करा पाऊँ, कुछ के सिंबल आपको याद करा पाऊँ, आवेश किसका कितना होता है, प्लस एक किस पे होता है, प्लस दो किस पे होता है, और वो समीकरण बनाना, सूत्र बनाना, तो इस तरह के क्वेश्चन जब हल होंगे तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा। इन तीन पे मैं यूट्यूब पे फ्री बहुत अच्छा काम करने की कोशिश करूँगा। बाकी के शॉर्ट नोट्स आपको अवेलेबल करा पाऊँगा, लेकिन आपका दायित्व ये है पहले आप ऑथेंटिक के साथ जाएँ। एन की जो किताबें हैं नए एडिशन वाली, वो मैंने ऐप पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप आज ही डाउनलोड करके टॉपिक वाइज नोट्स बना लें, उस किताब को रट लें। भाई एक टॉपिक आपको पता है कि परमाणु अणु का एक टॉपिक है, चार पेज हैं, आप रोज़ के पंद्रह मिनट भी आप उसको देखोगे तो रोज़ आपकी हैबिट बनेगी, तो आपको ऐसा लगेगा कि यार इस टॉपिक को तो मैंने बहुत बार अच्छे ढंग से पढ़ा है, कुछ कुछ चीज़ें याद होने लगी हैं, और थोड़ा सा उसको समझ लोगे किसी समझाए हुए व्यक्ति से, तब वो और चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो मेहनत कीजिए। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर एक नई चर्चा के साथ आपसे रूबरू होंगे। Thank you so much, have a nice day.